वेलकम टू अनदर एपिसोड ओफ मदर एंड सन को आज मैं आपको ब्रेट के बच्चे हुए किनारों से एक मीठा आइटम बनाना सिखाऊंगी जिसको आप किसी भी समय खा सकते हो मैं बताती है उसमें मैंने क्या क्या चीज़ी इस्तिमाल करनी है इसमें ब्रेट के बच्चे हुए टुकड़ा ही इस्तिमाल करूँगी मैं फ्लेवर के लिए कुछ कोको पाउडर यूज करूँगी मैदा की कोटिंग दूँगी और मीठे के लिए मैं इसमें लूँगी रस गुल्ले का रस तलने के लिए तेल और उपर से डेकोरेशन के लिए चौकलेट सिरुप तो आइए हम बैस को बनाना शुरू करते हैं देखिए हम सबसे पहले बड़ा मैंदा लेंगे इसमें अंदाजे से कोको पाउडर डाल दीजिए जितना आपको पसंद है एक स्पून डाला मैंने इसमें इसके बाद मैं इसमें डालूंगी शुगर सिरब एक, दो, तीन, चार स्पून डाल कर देखते हैं अब यह कुछ गाढ़ा है तो इसमें यह पूरे डिप नहीं हो पाएंगे इसके लिए मैं इसमें थोड़ा सा दूद आट कर लोगी इसमें हम डालेंगे ओलिव और यह मैंने पहले से इसमें डाला हुआ है इसमें मैं इसकेट लिप करूँगी उठाऊंगी और डाकूँगी अब मैं इसमें को प्लेंट में नहीं काल दूँगी चॉकलेट सिरप लेंगे थोड़ा से डाकॉरेशन के लिए और यह हमारे क्रिस्पी ब्रेट से तयार स्नेक्स तयार हैं बाए अब बाए